बांदा में पहला नी थाना छित्र के अमलोर गाउं में पती ने अपने दूद लेने वाले से तीन सो रुपाई लेकर खर्च कर दिये जिस पर कारण यूवक वा उसकी पत्नी के बीच काफी विवाद हो गया पत्नी अपने बेटे संग मिलकर पती के धार सिर पर कुलहाडी से हमला कर दिया जिस कारण पती लौलूहान हो गया और उसकी हालत गंभीर हो गई परिजना अनफानन में यूवक खुले कर जिलास पताल पहुंचे जहां पर उसका उपचार चल रहा है अब एक केदार नाम के 40 साल के वैक्ति को यहां लाए गया है उसके साथ मार पीट की गई थी उसके सर में और हाथ में काफी ज्यादा चोटे आई हुगी है उसका यहां पर इलाज चल रहा है हालत उसकी अभी जब आयत अब कंभीड थी अभी लाज के बाद सकी हालत स्थिर हो गई ठीक हो गई है उसको दवाई दे दी गई है स्काराम है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें सब्सक्राइब करें और ज्याद से ज्यादा शेयर करें और हाँ बेल आइकोन दबाना ना भूले ताकि हर ख़बर का अपडेट आप तक पहुँचे तुरंद आप हमें इन्स्टा, ट्विटर और फेस्बुक पर भी फॉलो कर सकते हैं हमारे आईडी है अट्टरेट ज्यम्धी ड्यूस फ्लाश